हमारी फसलों में भारती फसलों की बात कर रहे थे तो उसमें अगला टॉपिक है हमारे प्रमुख मसाले इससे पहले हमने खादे और खादे फसलें जिसमें पूंजेकर जिन से विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है मुद्रद आयनी फसलों के बारे में बात की थी अब हमारे आजाते मसाले देखे भारत में मुख्य रूप से अगर खुद की स्वैम की कोई उपज है तो वह है मसाले तो मसालों की जब हम बात करते हैं इसको कहते हैं मसाले की धर्ती विश्व किस तरपे बात करें तो विश्व में जो भारत है विश्व में भारत मसालों में सबसे बड़ा उत्पादक है सबसे बड़ा उपभोगता भी है खुदी किया इसकी मांग जाता है क्योंकि हमारे मिर्च मसाले बहुत कहे जाते हैं और सबसे बड़ा निर्यात तक भी कौन है भारत ही है तो इसी वज़े से भारत को क्या कहा जाता है मसालों की धर्टी के नाम से जाना जाता है अगर बात करें भारत से सबसे ज़्यादा कहां जाते हैं तो भारत से जो निर्यात किया जाता है यूरोप और मध्यपूर्व के देशों पे मध्य पूर्व के देश जो निर्यात होता है सबसे जादा होता है एक तो यूरोपिय देशों को और मध्य पूर्व के देश का मतलब आ गया आपका इरान, इराक, अरेबिया वाला जो पार्ट है ना अपना सौधी अरब दुवई वाला वो मध्य पूर्व के छेत्रों में सबसे जादा मसाला का निर्यात किया जाता है तो आपको ध्यान लख रहा है मसालों में तो हम हर तरीके से अवल ही हैं इसमें सबसे पहली बात करें कि इलाइची पहला हमारा आ जाएगा इलाइची देखे इलाइची के उत्पादन में भारत का दूसरा इस्थान है पहला इस्थान है ग्वाटे माला का ग्वाटे माले का प्रथम इस्थान है और भारत का इलाइची उत्पादन में दुद्ये इस्थान है और जितने भी जातर मसाले हैं वो हमारे दक्षिर भारत में होते हैं ये आपको ध्यान रखना है इसका उपयोग जो होता है इलाईची का दवाओं में इत्र के रूप में इलाईची का बहुत होता है तो इलाईची का जो प्रोडेक्शन किया जाता है उसके लिए तापमान की अगर बात करें, इलाइची के लिए तापमान, फिर से भौगोलिक दशाया आ गई, भौगोलिक दशाया में, मतलब तापमान, मिटी, वर्षा, ये सब बात करें, तापमान चाहिए होता है, 14 डिगरी से तक्रिवन 20 डिगरी सेंटिगेट, इसके लिए टेंपरेचर की आवश होती है, क्योंकि भारत पडरे तो भारत में ये कहा होता है, इसकी भी बात कर लेते हैं, भारत में नीलगिरी की पहाड़ियों के नीचे यहां हैं कारडॉम फिल्स, इलाइची की पहाड़ियां, की पहाड़ियां, केरल वारे चेतर में,तो यह जो campaign cardamal और इधर अगर इसकी बात करें कि मुख्य छेत्र तो पश्यमी घाट यह हमारा क्या हो गया पश्यम और यह हो गया पूर तो यह जो सहयाद्री यहां से लेकर महराज से लेकर निचले तक छेत्र में आ जाती है यह मैंने आपको बताई दिया पुरा इलाईची की पाड़ियां तो पश्चमी की जो इलाका है पश्चमी घाट इलाईची के हुट पादन में महत्वुपूर्ण स्थान रखता है भाइरत में आध्रे जलवायू रहती है नमी रहती है तो दाना उतना ही मोटा और अच्छा बनता है हरी इलाइची सबसे अच्छी मानी जाती है मुख्य उत्पादक छेतर मैं आपको पहले मैप के अकॉर्डिंग जो मैं आपको छेतर बता रही हूँ जो इलाइची की पाड़िया इसका मतब करनाटक केरल और तीसरा तमिलनाडू ये तीन मुख्य छेतर ह जहां पर इलाइची का उत्पादन भारत में किया जाता है अच्छे स्थर पर तीक है दूसरी हम बात कर रहे हैं इलाइची के बाद जो दूसरा प्रमुख मसाला है वो है हमारी रेड चिली लाल मिर्च ये हो गया हमारी कॉन इलाइची और दूसरी हमारी इंपॉर्टेंट अगर कहाट तो इसको इसको कहाता है तो इसको कहता है वंडर स्पाइस दूसरा नाम आघर आपको कहीं आपने सुनाओ अदFrू सो अध्ष है अध्भूत मसाला यह वंडर स्पाइस के नाम马ें शीयां किया जाता है लाल मिर्च को एक या किया जा रहा है एक known सím just मिर्च को बात करें तो निर्यात के इस तर पे वाणिज्य इस तर पे इसका बहुत महत्वपुन है और महत्वपुन मसालों में लाल मिर्च आप जानते हैं इसके बिना कामी नहीं होता तो पूरे विश्व में बहुत बड़े इस तर पे लाल मिर्च का क्या किया जाता है उप पूरे विश्व का आधा कहां पैदावार होती उत्पादन होता है भारत में 50 प्रतिशत अकेले भारत से लाल मिट्च का उत्पादन करके निर्याद किया जाता है तो ये भी इंपोर्टन है अगर तापमान और वर्षा की बात करें तापमान चाहिए 10 डिग्री से 20 डिग्री सेंट ये इसके लिए टेंप्रेचर चाहिए वर्षा की बात करें कि कितनी वर्षा चाहिए होती है तो 60 सेंटीमीटर से 120 सेंटीमीटर मिट्च के लिए वर्षा की आवश्यक्ता होती है तो temperature भी बात हो गई, बरशा हो गई, मिट्जी में हो जाती है, लेकिन इसके लिए जो बहुत अच्छी मिट्जी है अगर बहुत अच्छी बात करेंगे मृदा, तो लाल दोमट मिट्जी लाल दोमट मिट्टी में लोहाईश की मातरा बहुत अच्छी होती है उस जगह इसकी वज और पैदावार बहुत अच्छी प्राप्त होती है छेत्र इसके बात करें तो आंध्रप्रदेश, करनाटक, पश्यमी, बंगाल ये मुख्ये हैं ज़ा मुख्ये होती है एक तो ये वाल चेत्र आ गया आंध्रप्रदेश में, करनाटक में, पश्यमी, बंगाल में चोंडी के य जो इसके मुख्ये छेत्रएं ये तो इसके अन्य चेत्रों पहले हैं राज्या समय भी भी होती है यह ऐसा नहीं कि सिर्फ यहां ज़ादा हो री इस लिए Mention के है densely Lea गुजरात में होती है एम्पी में भी होती है यूपी के भी कुछ छेत्रों में ऊपूर हिमाचल वाले प्रडेश में व्होती है लेकिस मात्राम की बात करें जो मुख्य रूप से काम आने वाले बसा ले हम अभी उनी की बात कर रहे है लॉंग देखें लॉंग पूजा में भी काम आती है मसालों में भी तो आपको पताईए बीमारियों में और शिदी है रूप से लॉंग का बहुत महत्व है तो लॉंग एक तरीके से बहुत इंपोर्टेंट है मूल रूप से अगर बात करें तो ये इंडोनेशिया का उत्पादित मसाला है अगर मूल बात करें मूल तो ये हैं इंडोनेशिया का उत्पादित मसाला है ठीक है? मूल भी इसका पता होना चाहिए कि लॉंग का कहां से आया है और लेकिन वर्तमान में अगर बात करें कहां कहां हो रहा है तो ये जंजीवार है, मलेशिया है, मेडा गासकर है, श्री लंका है, देखें वर्तमान में कहां कहां हो रहा है, श्री लंका, भारत, मलेशिया, जंजीवार, आइलेंड, यहां मुख्य रूप से वर्तमान में लौंका उत्पादन किया जा रहा है, जिसमें भारत भी है ही है, जो बात मसाले भारत का पढ़ रहें तो उसमें भी है अगर टेंपरिचर की बात करें तो तापमान जो इसके लॉंग उत्पादन के लिए चाहिए 25 डिग्री से 35 डिग्री से और वर्षा तक्रीवन 150 के आसपास ही हम आई जा रहें अधिकतर मसालों में तो वर्षा 150 सेंटीमीटर की इसके लिए चाहिए हो होती है अगर बात करें तो इसका मैंने का था और शिद ही उपयोग बहुत जाता है एंटिबायोटिक रूप में गुणों से युक्त होती है चिकित सामे प्रमुखरा जितने भी गरम मसाले हैं जाए लॉंग हो इलाइची हो काली मेडच हो और क्या बोलते हैं आपके दाल चीनियों सब होती है हमारी दक्षणी भारत में तो केरल केरल करनाटक और थोड़ी सी तमिलनाडू यहां पर किसका उत्पाधन होगा हमारा लॉंग का यह अग्रणी राज्य हैं मैं जितने भी आपको गरम मसाले बता रही ह आपको केरल करनाटक तमिलनाडू कॉमन हैं यही रहेगा छेत्र ज्यादा आपको चेंज नहीं करना पड़ेगा याद करने में आसानी हो जाएगी और सबसे ज्यादा बात करें तो करनाटक में इतना नहीं होता जितना केरल और तमिलनाडू में लॉंग का उत्पाधन ज्य तो यह देखे आपको जितने भी आपने इस्पैनिश फूट सुनेंगे युरोपियन फूट सुनेंगे उसमें ब्लेक पेपर काली मिर्च का सबसे अदा उपयोग होता है मुख्य रूप से पश्मी घाट की पहाडियों से इसका उत्पादन होता है जो सहयादरी भी कहा जाता है तो मुख्य रूप से इसका उत्पादक छेतर जो है वो काली मिर्च का यहीं है फिर से वो केरल करनाटक तमिल नाडू वाली स्थिति फिर से मैंने का था जितने भी गरम मसालों की बात होगी तो हम दक्षिन भारत में केरल करनाटक तमिलनाडू के चेतर में सीधे-सीधे पहुंच जाएंगे वर्तमान में बात करें भारत के अलावा इंडोनेशिया है मलेशिया है थाइलांड चीन में भी इसका उत्पादन ब्राजील में कमबोडिया में होता है देखे टेंपरेचर की बात करें और वर्षा की बात करें कि कितनी कितनी चाहिए तो वर्षा तो चाहिए 125 cm से 200 cm इसके लिए वर्षा की आवश्यक्ता होती है अगर तापमान की बात करें तो तापमान चाहिए होता है 10 degree centigrade से 40 degree centigrade पकने के लिए दाना काला देखा है पक के अच्छा सा हो जाता है कुटुर कुटुर वाला तो वो किसके लिए temperature 40 degree के आसपास चाहिए होते जिसे उसमें पकावट अच्छी तरह आ जाए Actually कच्छे रूप में तोड़ी जाती है ऐसा नहीं कि पकने पेड़ पे ने कच्छे रूप में तोड़ ली जाती है और तोड़के इसको फिर सुखाया जाता है और जब सूख जाती है तो MASाले के रूप में इसका क्या किया जाता है उप्योग किया जाता है मुख्य रूप अगर उत्पादक छेत्र की भारत में बात करें काली मिर्च का प्रमुक उत्पादक छेत्र उत्पादक छेत्र भारत में सरवादिक अगर कहीं होती है तो केरल में होती है, उसके अलावा फिर करनाटक और तमिलनाडू के छेतर में, लेकिन प्रमुक उत्पादक छेतर काली मिर्च का केरल है, यह आपको धियान रखना है, इसके अलावा करनाटक है, गोवा में भी होता है, अंडुमान निकोवार में भी छोटे स्थर पे, तो के केरल, करनाटक, तमिलनाडू, इसके अलावा कुछ मातरा में, गोवा में, अंडुमान, निकोवार में नए प्रणाली यूज़ करके, अंडुमान निकोवार में भी इसके उत्पादन को किया जा रहा है, लेकिन इतना ज्यादा नहीं हो रहा है, जितना कि हम केरल से मुख्य रूप से सबसे आदा इसकी खपत यहीं पर होती है, अगले हमारा जो मसाला है, वो है हल्दी, खाने में, दवाई के रूप में, इसके अलावा, आपके सौंदर प्रसाधनों में, सबसे पूजा में, हल्दी का सबसे पहले प्रयोग होता है, हम जानते हैं हमारे से रखा जाता है, खाने में, तो जो हल्दी है मूल रूप से, दक्षिन पूर्वेश्या का पौधा है, अगर मूल रूप मूचा जा है, कहां का पौधा है, दक्षिन पूर्वेश्या का पौधा है, पहली चीज तो, दक्षिन पूर्वेश्या मतलब कौन सा आ गया हमारा ह दक्षिन में तो भारत ते ही आ जाता है पूर्व की बात करें तो हिंद चीन वाले जो इंदेश्या वाला पार्ट है वो पूरा आ जाता है कैसी फसल है अगर बात करें गरम छेत्र किये तो फसल की बाद ऊश्ण कटी बन दिये फसल है हल्दी पूरी तरी से उश्ण कटी गरम छेत्र में पैदा होने वाली फसल है इसमें गर्माहट के ही गुण होते हैं सर्दी के दिनों में हम विश्य शुप्स को अपयोग करते हैं और मिट्टी जो इसके लिए सबसे अच्छी है वो लाल मिट्टी ब्रदा की बात करें तो ला मिट्टी में हुमस की मात्रा के साथ उरवर्ता इसकी अच्छी प्राप्त होती है तो और दूसी बात वर्शा या सिंचित करके भी सिचाई वाले छेत्रों में भी तो इसके लिए 50-75 cm बारिश की हो जाती है जहां जल भर जाए वह छेत्र वहां पे इसका उत्पादर नहीं तो हमें पानी की इससे ज्यादा जरूरत नहीं है इसमें उश्र कटी बेंती है तो आपको पता है और उश्र कटी बंद का मतलबी टेंपरेचर 30 के आसपास रहे वह हो जाएगा पानी ज्यादा हो गया तो इस खराब हो जाएगा पौदा सड जाएगी इसके लिए रुका प्रमुक उत्पादक छेत्र की बात करें तो हमारे भारत का जो प्रमुक उत्पादक छेत्र है चेत्र में पहले पर आंधर प्रदेश तेलंगाना पहले आंधर प्रदेश और तेलंगाना देखे एक हीता अब दोनों अलग अलग हो गया इसलिए दोनों अलग अलग नाम ल तमिलनाडू करनाटक इसी सीरियल्टी में यहां पैदावार भी होती है पहले नमर पे अंदर पतरीश फिर तेलंगाना महाराज करना इन छेत्रों में हल्दी का सरवाधिक उत्पादन होता है अन्य छेत्रों में भी होता है और आजकल तो सब्जी के रूप में बहुत विशे चल वाले चेत्र कांगडगाटी चेत्र उन चेत्रों में विशेश रूप से अच्छी वाली हल्दी होती है इसके अलावा जो अगला है हमारी दालचीनी आजकल देखे कोरोना टाइम में कह रहे हैं दालचीनी का विशेश रूप करें अपने इम्मुनिटी सिस्टम बढ़ अगर इसकी उत्पत्ति कहीं जाए तो श्रीलंका की मध्य पाहडियों से उत्पत्ति की बात किया रहे हैं उत्पत्ति श्रीलंका की मध्य पाहडियों से इसकी उत्पत्ति मानी गई है तो उत्पत्ति भारत से ना होके कहां से है श्रीलंका से है भारत में बात करेंगे नील गिरी मालावार पाहडी छेतर में सरवादिक होती है भारत में पाहडिय। बात से पहले वर्षा की बात कर लें वर्षा 150 से 250 संटीमीटर वाले छेतर में पानी मतब आधर चेतर में इसका उत्पाधन होगा इसके अलावा आपकी अगर बात करें कि तापमान कित्ता चाहिए तो तापमान 20 डिग्री से 30 डिग्री से इंटिगेट इसके लिए तापमान चाहिए देखे बारिश अच्छी बता रही तो आधरत अच्छी होगी ऐसे छेतरों में दालचीनी होती है यह सिना मोमम वीरम एक व्रक्ष होता है उसकी च्छाल होती है सिना मोमम वीरम यह व्रक्ष का नाम है इसकी च्छाल से बनती है इसकी च्छाल से ही कहा जाता है उसे कहा जाता है डाल चीनी जो कि हम सबसे यदा उप्योग कर रहें इन दिनों में इसको सुखा कर और शदी रूप में पीस कर सबसे यदा उप्योग किया जाता है तो छेत्र मुख्य रूप से इसकी नीलगिरी और मालावार की पहाड़ी अब जिन बच्चों को नीलगिरी परवत नी पढ़ा ये भारत का दक्षनवर्ती हिस्सा है यहां नीलगिरी की पहाड़ी और यहां पर ही ये कहलाता है मालावारतट यही मालावार का छेत्र पढ़ता है तो इस छेत्र में मुख्य रूप से क्या होता है दालचीनी का उत्पाद होता है अन्य चेत्रों में कम आंध्र में भी किया जाता है नल्ला मलाई की पाढ़ियों पर भी महेंदर गिरी की पाढ़ियां यहां पर होता है लेकिन उतनी मात्रा में नहीं होता है जितना की सरवादिक मात्रा की बात करें जो की दक्षिन भारत में होती है तो मुखे मुखे मसालों अब ही हुई है जिनके हमें नाम पता होने चाहिए कि नीली क्रांती किसे कहते हैं या इसमें अगला topic जो important है वो है आपका हरित क्रांती तो अभी सिर्फ मसालों की बात किए अब हम क्रांती के बारे में चडचा करें